हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो मैं यूटुब चैनल बगर किचन में आपको सौगत है चलिए फ्रेंड्स आम का सीजन चल रहा है अब हम पूना की फेमस मैंगो मस्तानी बनाएंगे इसके लिए मैंने यहां पर सारी प्रेपरेशन कर लिए चलिए अब हम बनाना स्टाट करते हैं फ्रेंड्स हमने दो आम लिए है एक काम का हम मैंगो होममेड आइसक्रेम बनाएंगे इसके लिए मैंने इस तरह से पीसस कर लिया है हमने मिकसर क्राइडर का जार लिया है इसमें मैंगोज अच्छे मीठे हैं इसलिए हम इसमें शुजर बस 3 टी स्पून एड़ करेंगे और 2 स्पून कट्लेंस मिल्क एड़ करेंगे इसे इसका टेस्ट आइस क्रीम का बहुत अच्छा आएगा और यहां पर हमने 3 टी स्पून कस्टड पॉर्टर लिया है यह भी हम इसमें आड़ करेंगे हाफ कप इसमें हम मिल्क एड़ कर लेंगे और इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे चलिए फ्रेंड्स हमने आइस क्रेम के लिए इस तरह का मैंगो प्यूरी बना लिया है आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस इसे हम आइस क्रेम को डेकुरेट करेंगे अब हम इस पर थोड़े से आम के पीस सेट करेंगे और थोड़े से बादम और चेरी आड़ करेंगे चेरी बहुर टेस्टी लगते है खाने में और इस पर काजू भी आड़ कर लेंगे करते हैं चलिए अब इसे हम सेट होने के लिए फ्रीजर में रख देंगे चाल फंटे के लिए मैंको मस्तानी के लिए आइस क्रीम सेट हो रहा है अब हम मैंगो की स्मूथी रड़ी करेंगे इसके लिए मैंने यहाँ पर आम को इस पीशस में काट लिया है अब कमिक है शुगर ऐट करेंगे मेने यहाँ पर प्रिज में थाना होने के लिए comprende यहाँ यहाँ पर मैंगो की smoothie रड़ी कर लिए इसे हम ध़कर नमल फ५िंज में ठड़न होने के लिए रख देंगे लिजिए मैंगो smoothe भी तंदी हो चुकिए है मैंगो आइस क्रीम हमारे ओचर्फ करेंगे चलिए फ्रेंड मांगो मस्तानी को किस तरह से सर्फ किया जाता है हम आप को बताएंगе पहले हममें प poem के P-set करेंगे मैंगो स्मूथी आड़ करेंगे यह देखें कितना क्रीमी टेक्स्चर लग रहा है बहुत ही डिलिश्यस बनता है यह देखें हमने मैंगो स्मूथी आड़ कर लिया है अब हम इस पर थोड़े से नट्स आड़ करेंगे और चेरी आड़ करेंगे अब हम इस पर मैंगो आइस क्रेम आड़ करेंगे यह देखें इस तरह से हमने इस पर मैंगो आइस क्रेम आड़ कर लिया है अब हम फिर से इस पर मैंगो के पीसर साइड़ करेंगे और इस पर मैंगो स्मूध्य आड़ करेंगे हमने मैंगो स्मूध्य डाल कर इस तरह से राउंड मैंगो पीसर को सेट कर लिया है इस पर हम खटे हुए बाद हम डालेंगे और अब हम इस पर मैंगो आइस क्रेम आट करेंगे यह देखिए हमने इस पर मैंगो आइस क्रेम आट कर लिया है अब हम इस पर एक इस तरह से चेरी रख देंगे यह देखिए हमने इसे कितने अच्छे से डेकोरेट कर लिया है डीजे फ्रेंड्स पूना की फेमस मैंगो मस्तानी बनकर रेडी हो चुकी है यह तो खाने में बहुत डिलिशेस लगती है आप मेरी इस रेस्पी को जरूर ट्राइक कीजिए अगर आपको मेरी रेस्पी पसं अबसी से रेस्वाइ़ एड़र लिया और गा कार अचले कीजिए रेस्वारास अबसे अज़ा आपको अधिते हburg